हालांकि वक्त के साथ घाव तो भर जाता है, पर निशान छोड़ जाता है। तो ऐसा ही कुछ अपने बॉलीवुड सितारों के साथ होता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, यहाँ ब्रेकअप और अफेयर की खबरों का बाजार हमेशा गर्म रहता है। भले ही बॉलीवुड के एक्टर ब्रेकअप के बाद मूव ऑन कर लें, पर अतीत उनका पीछा कभी नहीं छोड़ता है। अब एक्टर विवेक ओबेरॉय को ही देख लो, कभी वह भी ऐश्वर्या राय के साथ अफेयर को लेकर खूब सुर्खियां बटोर रहे थे। दोनों फिल्म क्यों हो गया ना के सेट पर एक दूसरे के नज़दीक आ गए थे। उस समय तो उन पर ऐश्वर्या की दीवानगी कुछ इस कदर छाई हुई थी कि वह उनके यानी ऐश्वर्या के एक्स बॉयफ्रेंड salman khan से भी भिड़ पड़े थे। यही नहीं, उस समय तो विवेक ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर salman khan के खिलाफ अपने झगड़े को खुले आम कर दिया था। हालांकि बाद में उन्हें इस बात का पछतावा तो ज़रूर हुआ। अब आप सोच रहे होंगे कि हम आखिर गड़े मुर्दे क्यों उखाड़ रहे हैं, तो आपको बता दें कि हाल ही में विवेक ओबेरॉय का एक इंटरव्यू हुआ, जहां उनसे ऐश्वर्या संग रिश्ते पर सवाल किया गया। तो उन्होंने कहा, मेरा वो वक्त अब गुजर चुका है। इसी रिलेशनशिप को लेकर जब विवेक से पूछा गया कि क्या करियर के शुरुआती दौर में ऐश्वर्या राय के साथ अपने रिश्ते को जग जाहिर करना उनके लिए सही था, तब इस सवाल पर विवेक ने साफ तौर पर कुछ भी कहने से मना कर दिया। उन्होंने कहा, मैं इस बारे में कुछ भी नहीं कहूँगा क्योंकि अब वो सब खत्म हो चुका है। मेरी ज़िंदगी का वह वक्त अब गुजर चुका है। पर जो यंग और टैलेंटेड लोग इसे देख रहे हैं, मैं उनसे यही कहूँगा कि वे अपनी लाइफ में केवल करियर पर ध्यान दें और काम के प्रति समर्पित रहें। काम को हंड्रेड परसेंट दें। बता दें कि विवेक ने 2010 में प्रियंका अल्वा से शादी कर ली थी और अब दोनों के दो बच्चे हैं, जिसमें बेटे का नाम विवान वीर और बेटी का नाम अमिया निर्वाणा ओबेरॉय है। तो आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you so much.